बिजनौर पब्लिक स्कूल के चात्र चात्राओं ने सिक्षक MLC का स्वागत किया। बिजनौर पब्लिक स्कूल के चात्र चात्राओं के बीच पहुचकर उन्होंने काफी अच्छा महसूस किया। करता हूँ। उन्होंने कहा कि आप लोगोंने मुझे वोट देकर लखनौ भेजा है। मैंने सरकार के सामने Education Act बनाने का मामला उठाया है। उन्होंने स्कूल के संस्थापक महेंद्र सी की प्रशन्सा करते वे कहा कि मैंने अनरोद किया था कि आप लोगों के बीच आऊँ और सिक्षा की बात करूँ। ये मौका मुझे आप लोगोंने दिया मैं तहे दिल से प्रशन्सा करता हूँ। उन्होंने कहा मैं बच्चों के बीच में रहना बहुत अच्छा समस्ता हूँ। मैं भी एक कॉलिच चलाता हूँ। बच्चों के बीच में रहकर अपने स्कूल जाने का पुराना टाइम याद आता है। जब हम तकती लेकर स्कूल जाते थे। आज मैं बहुत आनन्दी थूंगी मुझे बिजनौर पब्लिक स्कूल के बच्चों के बीच में बैट कर और बोलने का मौका मिला है आजने विकास कुमार टायगी जी तदाने सारे महदा है तरी साथ है चाविप्रिसिंग जी और सेखा निर्मित निकाओं आपको मैं रिटार्ड तो काओंगा नहीं रिटार्ड सब तो ऐसे लगता है इस पड़र लीडर हमारे चिपेश कुमार जी सम्मारित मेरे बुरू जान और प्यारे प्यारे बच्चे एक कावत है कि आप अगर किसी इस कॉलिज को देखना चाहते हो थोड़े से चाहिए तो उसकी प्रेयर पर चेले जाएगी आप कि प्रेयर कोड़ा आपको लेखन जोफ़ेश किन लिए क्या होने वारा है तो कैसा कॉलिज चला उसके बारे में आपको सारी जनकाईब गाई और अगर पूरे साई का लेखा जोफा देखना हो तो उसके ऐनल्व फंक्शन पर आप च今日 को बच्चे सारी चीजिए आपको बच्छे मेंसे में पिर ना पर प्र प्रक्रह किई और दूना इसे भी अलिए सब्सक्राइब और आपको फोट फोट बढ़ाई सुस्काम नाएं सबसे तुम्हें आधरी आधरी मेंजर सिंगी का दहनवाद स्टाप का दहनवाद करता हूं आप सब का कि मेरे जैसे छोटे से व्यक्ति को आपने बोट देकर लखनों फेज दिया उस सदन का सदस्ट बना दिया आपका कोटम कोटा बहारा भुणवाद करताओं नहीं सबस्टिस रहती है कि जिस मक्सद से मेरे को लखनों फेज आप लोगों ने तो आपकी बाते में फूर दिलकर स नहीं होगी इनको संदक्षण कानूनी रूप से नहीं दिया जाएगा तब तक आप यह आप एपट आप प्रवाइब और विदान परिशन में वह उससे पता चला कि इनके अंदर उर्जा जो है प्रभुने भर बंके दी है और यह बहुत पॉजिटिव चीज है जो लोग उर्जावाने जिनके अंदर उर्जा है जिस तरह से अभी बात भी कर रहे थे उसमें भी उर्जा दिखाई जर्जावाने और जो काम करेंगे वह उर्जा है और इस उर्जा से हमारे देश के प्रदेश के जो जो Vai जो नेता है यदि काम करेंगे उस बहरों किशा होगा हम सब का हो तो हमारे सबकी सकी धन्यवात कि आप इस बनाइ ने बहुत अच् causes कर रहे हैं पीचर तक्टांu कोई कर रहे हैं यदि वह आएगा तो सारे शिक्षक समाज के लिए एक बहुत अच्छा जो है रहा है और जो बच्चे हैं कभी आगे चलके भावी शिक्षक भी हैं यहांपर हम लोगी वह वैठ है यह पर एक चीज मैं यह अनुपम का इस्तेमाल कर रहा है शिक्षण में उसको कभी किसी विध्यारती से या किसी अविभावत से डर नहीं होगा जो शिक्षक वर्थ शॉल्ट एंगलिश में कहते हैं जो अपने नमक के बराबर काम कर रहा है जो इस देश का नमक खा रहा है अगर वो उसको किसी से डरने की जुरती है जो कि उसके चरण में सिर्फ बच्चे जो है उसके पैर ही चुएंगे उसको किसी से खत्रा नहीं होगा खत्रा सिर्फ वहाँ आता है जहां हम अपनी आधी नौलिज को समझके बच्चे को जो है मुर्ख समझके या कुछ समझके उसको गलत लाते हैं वहीं पर सिर्फ ये खराल होता है